चलिए आप सबको मेरी बहुत बहुत सुबकामना हैं। आप देखते हैं कि खेल अपने आप में सामान्य व्यक्ति के जीवन का हिस्सा होना चाहिए। और अगर खेल को हम जिंद्गी का हिस्सा नहीं बनाते हैं, तो जीवन एक प्रकार से विक्सित नहीं होसता है। कुछ लोगों के दिमाग में ऐसा भरा पड़ा है कि फीजिकल हेल्थ के लिए खेल जरूरी हैं। यह बहुत ही सीमित सोच है। व्यक्तित्व के संपूर्ण विकास के लिए, ओरल डेवलोप्मेंट के लिए, खेल जीवन का हिस्सा होना बहुत अनिवारिया है। खेल से समाज जीवन भी विक्सित होता है, राष्ट जीवन भी विक्सित होता है। भारत जैसे देश जहां पर करीब करीब सो भाषाएं हो, 1700 डालेक्स हो, भाती-भाती के पहनाव हो, भाती-भाती के खान-पान हो। हमारे देश में तो एक छोर से दूसरे छोर तक डिस्टिक लिवल की टीमेकर खेलती रहें, बारों महिना खेलती रहें, तो सिरफ खेल ही नहीं, नेशनल इंट्रिकेशन का यह सबसे बड़ा एक आधार बन सकता है। और इसलिए भारत में खेलतों व्यक्तित्व के विकास के साथ समाज के अंदर एक लुब्रिकेशन के लिए, क्योंकि जो स्पोर्ट्स हो, तो स्पोर्ट्स्में स्पिरिट आता है। और जब स्पोर्ट्समें स्पिरिट होता है, तो एक प्रकार से परिवारिक जीवन में, सामाजिक जीवन में, राष्ट्र जीवन में यह लुब्रिकेशन का काम करता है, खुला पन लाता है, दूसरे को स्विकारने का सामर्थ देता है।